Hello friends, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel wifi point study पर, जिसमें हम आपको जीके जीएस से रिलेटेड वीडियोस लेकर आते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आज आपके लिए लेकर आए हैं भारत में UNESCO विश्व धरोहरों की सूची। ठीक है फ्रेंड, जो हम UNESCO U N E S C O UNESCO world heritage sites in India. तो फ्रेंड्स, आप मुझे UNESCO की फुल फॉर्म मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। और फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए ताकि आपके फ्रेंड्स को भी बेनिफिट हो सके, और Subscribe करके बेल का आइकन प्रेस कीजिए जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलती रह सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, UNESCO का मतलब होता है संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन। और फ्रेंड्स, इसका क्या कार्य है? तो इसका कार्य शिक्षा, प्रकृति तथा सामाजिक विज्ञान और संस्कृति और संचार के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय शांति को बढ़ावा देना। ठीक है, तो फ्रेंड्स चलिए आगे चलते हैं। और फ्रेंड्स, इसकी स्थापना हुई थी 16 नवंबर 1945 को और इसका मुख्यालय है फ्रेंड्स पेरिस यानी फ्रांस में, और इसके जो अध्यक्ष हैं उनका नाम है आंद्रे आजोले। तो फ्रेंड्स, ये तीनों आपका बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि UNESCO की स्थापना कब हुई थी, तो 16 नवंबर 1945 को। इसका मुख्यालय कहाँ है, तो पेरिस में है, फ्रांस में। और इसके अध्यक्ष कौन है, तो आंद्रे अजोले हैं। ओके, तो फ्रेंड्स, इंडिया में जो सबसे पहला UNESCO की वस UNESCO की विश्व धरोहरों की सूची में आता है वो है हमारा अजंता की गुफाएं। तो फ्रेंड्स, अजंता की गुफाओं का आधार क्या है, तो ये सांस्कृतिक धरोहर है। और इसे कब UNESCO की सांस्कृतिक धरोहर में घोषित किया गया, तो वो किया गया फ्रेंड्स 1983 में। कब किया गया फ्रेंड्स, तो 1983 में किया गया। और ये कौन से राज्य में है, तो यह महाराष्ट्र में है। ओके फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट है UNESCO धरोहरों की सूची में एलोरा की गुफाएं। कौन है फ्रेंड, एलोरा की गुफाएं। तो फ्रेंड्स, ये भी हमारा क्या है, सांस्कृतिक धरोहर है। और इसे भी कब घोषित किया गया था फ्रेंड्स, तो इसे भी घोषित किया था 1983 में। ठीक है फ्रेंड्स, कब किया गया था, तो 1983 में। और यह भी कौन से राज्य में है, तो महाराष्ट्र में है। ठीक है फ्रेंड, अजंता की गुफाएं भी 1983 में घोषित की गई थी और एलोरा की गुफाएं भी, और यह दोनों ही फ्रेंड महाराष्ट्र में है। ओके, फ्रेंड्स हमारा थर्ड है यूनेस्को की धरोहरों में आगरा का किला। ठीक है, क्या है? आगरा का किला। और यह भी सांस्कृतिक धरोहर है। और फ्रेंड्स इसे भी घोषित किया गया था 1983 में। और यह कहाँ है फ्रेंड, कौन से राज्य में है? तो यह उत्तर प्रदेश में है। ओके फ्रेंड्स, कौन से राज्य में है? तो यह उत्तर प्रदेश में है। फ्रेंड्स नेक्स्ट है हमारा ताजमहल। और ताजमहल को फ्रेंड्स कब घोषित किया गया था? तो ताजमहल को 1983 में घोषित किया गया था। और यह भी कौन से राज्य में है फ्रेंड? तो यह भी उत्तर प्रदेश में है। तो इसे आप याद रखिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स ऐसे क्वेश्चन आपके हर एक एग्जाम में ज़रूर पूछे जाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है फ्रेंड हमारा कोणार्क का सूर्य मंदिर। तो फ्रेंड्स कोणार्क के सूर्य मंदिर को कब घोषित किया गया था सांस्कृतिक धरोहर में? तो किया गया था 1984 में। कब किया गया था फ्रेंड्स? तो 1984 में किया गया था। और यह कौन से राज्य में है? तो यह उड़ीसा में है। कहाँ है फ्रेंड? तो ओडिशा में है। ओके, अब फ्रेंड हमारा नेक्स्ट है महाबलीपुरम स्मारक। तो फ्रेंड्स इसका भी आधार क्या है? तो यह भी सांस्कृतिक धरोहर है। और फ्रेंड्स इसे घोषित किया गया था 1984 में। और फ्रेंड्स यह कौन से राज्य में है? तो यह तमिलनाडु में है। कहाँ पे है फ्रेंड? तो तमिलनाडु में है। नेक्स्ट है फ्रेंड हमारा काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। तो फ्रेंड्स यह क्या है? तो यह प्राकृतिक धरोहर है। और फ्रेंड इसे कौन से साल में घोषित किया गया था? तो इसे 1985 में घोषित किया गया था। और फ्रेंड यह कौन से राज्य में है? तो यह असम में है। कौन से राज्य में है फ्रेंड? तो असम में है। ओके फ्रेंड्स हमारा नेक्स्ट है मानस वन्य जीव अभ्यारण्य। और यह कौन से आधार पर किया गया था? तो प्राकृतिक आधार पर। और इसका घोषित वर्ष कौन सा है, मतलब किस वर्ष में इसकी घोषणा की गई थी? तो 1985 में की गई थी। और यह कौन से राज्य में है? तो असम में है। ओके फ्रेंड्स हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान कौन से राज्य में है और इसे कब यूनेस्को में घोषित किया गया था? तो और इसका आधार क्या है? तो फ्रेंड्स यूनेस्को में इसे प्राकृतिक धरोहर के आधार पर घोषित किया गया था और इसे 1985 में किया गया था। और फ्रेंड यह राजस्थान में स्थित है। कहाँ स्थित है फ्रेंड? तो राजस्थान में स्थित है। नेक्स्ट है फ्रेंड हमारा हम्पी स्मारक। तो यह कौन से आधार पर यूनेस्को में आया था? तो यह सांस्कृतिक धरोहर के आधार पर आया था और इसे 1986 में यूनेस्को में शामिल किया गया था और यह कर्नाटक में स्थित है।
फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट है khajuraho का स्मारक। तो फ्रेंड, इसे भी सांस्कृतिक आधार पर यूनेस्को में लाया गया था और इसे शामिल किया गया था 1986 में। इसे यूनेस्को में शामिल किया गया था 1986 में। और यह कौन से राज्य में है? तो यह मध्य प्रदेश में है। कौन से राज्य में फ्रेंड? तो मध्य प्रदेश में है। फ्रेंड, आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम आपके लिए और भी अच्छे अच्छे कंटेंट वाले वीडियोस लेकर आ सकें। फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट है चर्च एवं कन्वेंट्स ऑफ गोवा। तो फ्रेंड, इसे किस आधार में यूनेस्को में लिया गया था? तो सांस्कृतिक धरोहर के आधार पर। और फ्रेंड्स, इसे कब घोषित किया गया था यूनेस्को के धरोहरों की सूची में? तो 1986 में किया गया था। और यह कौन से राज्य में है? तो यह गोवा में है। नेक्स्ट है फ्रेंड हमारा फतेहपुर सीकरी। फ्रेंड, यह भी हमारा सांस्कृतिक धरोहर है और इसे भी वर्ष 1986 में यूनेस्को में लाया गया था। और यह भी कौन से राज्य में स्थित है? तो उत्तर प्रदेश में स्थित है। कौन से राज्य में है फ्रेंड? तो उत्तर प्रदेश में है। तो चलिए आगे चलते हैं। फ्रेंड, हमारा नेक्स्ट है एलिफेंटा की गुफाएं। तो फ्रेंड, इसका यूनेस्को में शामिल होने का आधार क्या था? तो यह सांस्कृतिक धरोहर के आधार पर शामिल हुआ था। और यह कौन से साल में शामिल हुआ था, किस वर्ष में हुआ था? तो 1987 में हुआ था। और यह किस राज्य में स्थित है? तो यह महाराष्ट्र में स्थित है। फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट है पट्टकल स्मारक। और फ्रेंड, इसका आधार क्या है? तो यह भी सांस्कृतिक धरोहर है। और इसे कब घोषित किया गया था? तो 1987 में किया गया था। और यह किस राज्य में है? तो यह कर्नाटक में है। फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट है सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान। तो इसे यूनेस्को में किस आधार पर ला-, लाया गया था? तो यह प्राकृतिक धरोहर के आधार पर लाया गया था। और इसे कब घोषित किया गया था फ्रेंड? तो 1987 में किया गया था। और यह किस राज्य में है? तो यह पश्चिम बंगाल में है। फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट है ग्रेट लिविंग चोल मंदिर। तो फ्रेंड, इसका आधार क्या है? तो इसका आधार है सांस्कृतिक धरोहर। और इसे किस वर्ष में शामिल किया गया था? तो 1987 में। और यह कौन से राज्य में है? तो यह तमिलनाडु में है। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए आगे चलते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट है हमारा नंदा देवी एवं फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान। तो फ्रेंड, इसका आधार क्या था? तो इसका आधार था प्राकृतिक धरोहर। और यह किस वर्ष में यूनेस्को में शामिल किया गया था? तो 1988 में। और यह किस राज्य में है? तो यह उत्तराखंड में है। ओके, तो चलिए गाइस नेक्स्ट देखते हैं। गाइस, हमारा नेक्स्ट है बुद्ध स्मारक सांची। इसका आधार क्या था फ्रेंड? तो इसका आधार था सांस्कृतिक धरोहर। और यह किस वर्ष में शामिल किया गया था? तो 1989 में। और यह किस राज्य में है? तो यह मध्य प्रदेश में है। किस राज्य में है फ्रेंड? तो मध्य प्रदेश में है।
फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट है हुमायूं का मकबरा। और इसका आधार क्या है फ्रेंड? तो इसका भी आधार है सांस्कृतिक धरोहर। और यह किस वर्ष में किया गया था? तो 1993 में। और यह कहाँ पर स्थित है? तो यह दिल्ली में स्थित है। फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट है कुतुब मीनार। और फ्रेंड, इसका आधार क्या है? तो इसका आधार है सांस्कृतिक धरोहर। और इसे किस वर्ष शामिल किया गया था यूनेस्को में? तो इसे 1993 में शामिल किया गया था। और यह कहाँ पर स्थित है? तो यह दिल्ली में स्थित है। ओके गाइस, उम्मीद करती हूँ गाइस आपको आज का वीडियो पसंद आ रहा होगा। तो प्लीज़ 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 अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को Subscribe कीजिए और हमारे वीडियोस को Like और Share कीजिए। और फ्रेंड्स, आप हमारे और भी वीडियोस देख सकते हैं हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर। फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट है माउंटेन रेलवे। तो फ्रेंड, इसका आधार क्या है? तो इसका भी आधार है सांस्कृतिक धरोहर। और फ्रेंड, यह कहाँ पर स्थित है? तो यह दार्जिलिंग में है, पश्चिम बंगाल में, कालका शिमला में है, हिमाचल प्रदेश में, और नीलगिरी में भी है, तमिलनाडु में। यह तीन जगह है। और फ्रेंड, यह कौन से वर्ष में इसे शामिल किया गया था? तो इसे वर्ष 1999 में शामिल किया गया था। तो चलिए आगे चलते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट है हमारा महाबोधि मंदिर। और यह कहाँ, किस आधार पर यूनेस्को में आता है फ्रेंड? तो सांस्कृतिक धरोहर के आधार पर आता है। और किस वर्ष में इसे शामिल किया गया था? तो इसे शामिल किया गया था 2002 में। और फ्रेंड, यह किस राज्य में है? तो यह बिहार में है। ओके फ्रेंड, कहाँ पे है? तो बिहार में, और बिहार के गया में है। ओके, तो चलिए आगे चलते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट है हमारा भीमबेटका रॉक शेल्टर्स। और फ्रेंड, इसके शामिल करने का आधार है यूनेस्को में सांस्कृतिक धरोहर। और इसे किस वर्ष शामिल किया गया था? तो इसे 2003 में शामिल किया गया था। और यह कहाँ पर स्थित है? तो यह मध्य प्रदेश में स्थित है। फ्रेंड, नेक्स्ट है हमारा छत्रपति शिवाजी टर्मिनल। और फ्रेंड, इसका आधार क्या है? तो यह सांस्कृतिक धरोहर है। और इसे कब शामिल किया गया था? तो 2004 में किया गया था। और यह कहाँ पर स्थित है? तो यह महाराष्ट्र में स्थित है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट है हमारा चंपानेर पावागढ़ पुरातत्विक उद्यान। तो फ्रेंड, इसका आधार क्या है? इसका आधार है सांस्कृतिक धरोहर। और इसे कब शामिल किया गया था? तो इसे 2004 में शामिल किया गया था। और फ्रेंड, यह किस राज्य में स्थित है? तो यह गुजरात में स्थित है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा लाल किला दिल्ली। तो फ्रेंड, इसका आधार क्या है? इसका आधार है सांस्कृतिक धरोहर। और इसे किस वर्ष शामिल किया गया था फ्रेंड? तो इसे शामिल किया गया था 2007 में। और यह कौन से राज्य में स्थित है? तो यह दिल्ली में स्थित है। तो चलिए फ्रेंड, नेक्स्ट देखते हैं।
फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट है जंतर मंतर जयपुर। इसका आधार क्या है फ्रेंड? तो इसका आधार है सांस्कृतिक धरोहर। और इसे किस वर्ष शामिल किया गया था? तो इसे 2010 में शामिल किया गया था। और यह कहाँ पर स्थित है? तो यह राजस्थान में स्थित है। ओके फ्रेंड्स, यह राजस्थान में स्थित है। अब फ्रेंड हमारा नेक्स्ट है पश्चिम घाट। तो फ्रेंड पश्चिम घाट हमारा किस आधार पर है? तो प्राकृतिक धरोहर के आधार पर इस unesco में शामिल किया गया है। और इसे किस वर्ष शामिल किया गया है? तो इसे 2012 में किया गया था। और यह किस राज्य में है? तो यह महाराष्ट्र में है, कर्नाटका में है और केरल में है। ठीक है फ्रेंड्स, कहाँ कहाँ है? तो महाराष्ट्र, कर्नाटका और केरल में है। फ्रेंड्स हम, फ्रेंड्स हमारा नेक्स्ट है पहाड़ी किले। तो यह कहाँ कहाँ पे है फ्रेंड्स? ये पहाड़ी किले देखिए इसका नाम लिखा है चित्तौड़गढ़ किला, कुंभलगढ़ किला, रणथंभौर किला, अंबर किला, गगरान किला और जैसलमेर का किला। और ये सभी का आधार क्या है फ्रेंड? ये सभी सांस्कृतिक धरोहर है हमारे देश के। और इसे कब शामिल किया गया? तो इसे 2013 में शामिल किया गया। और ये सभी कहाँ स्थित हैं? तो ये सभी राजस्थान में स्थित हैं। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। फ्रेंड्स हमारा नेक्स्ट है रानी की वाव पाटन। तो फ्रेंड्स इसका आधार क्या है? तो यह भी सांस्कृतिक धरोहर है। तो फ्रेंड्स ये किस वर्ष unesco में शामिल किया गया? तो इसे 2014 में शामिल किया गया था। और यह किस राज्य में स्थित है? तो यह गुजरात में स्थित है। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए आगे चलते हैं। फ्रेंड्स हमारा नेक्स्ट है वृहत हिमालयन राष्ट्रीय उद्यान संरक्षित क्षेत्र। और फ्रेंड इसका आधार क्या है? तो इसका आधार है प्राकृतिक धरोहर। और यह 2014 में शामिल किया गया था। और यह कहाँ है फ्रेंड? तो यह हिमाचल प्रदेश में है। ओके, कहाँ है फ्रेंड? तो हिमाचल प्रदेश में है। फ्रेंड्स नेक्स्ट है हमारा नालंदा पुरातत्विक स्थल। और इसका आधार क्या है फ्रेंड? तो यह भी सांस्कृतिक धरोहर है। और इसे वर्ष 2016 में शामिल किया गया था। और यह किस राज्य में है? तो यह बिहार में स्थित है। फ्रेंड्स नेक्स्ट है हमारा कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान। और इसका आधार क्या है फ्रेंड? तो यह मिश्रित रूप में, मतलब यह सांस्कृतिक धरोहर भी है और प्राकृतिक धरोहर भी है। तो फ्रेंड इसका आधार यह किस वर्ष में शामिल किया गया था? तो इसे 2016 में शामिल किया गया था। और यह कौन से राज्य में है? तो यह सिक्किम में है। फ्रेंड्स इसे आप ज़रूर से ज़रूर याद रखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। फ्रेंड्स हमारा नेक्स्ट है ले कार्बूसियार वास्तुकला। और फ्रेंड इसका आधार क्या है? तो इसका आधार है सांस्कृतिक धरोहर। और इसे किस वर्ष में शामिल किया गया था? तो इसे किया गया था 2016 में। और यह किस राज्य में स्थित है? तो यह चंडीगढ़ में स्थित है। हमारा हमारा नेक्स्ट है अहमदाबाद ऐतिहासिक शहर। इसका आधार क्या है? तो इसका आधार है सांस्कृतिक धरोहर। इसका वर्ष क्या है शामिल होने का? तो यह 2017 में इसे unesco में शामिल किया गया था। और यह किस राज्य में है? तो यह गुजरात में है।
अब हमारा नेक्स्ट है फ्रेंड विक्टोरियन गोथिक और आर्ट डेको। यह कहाँ पर है फ्रेंड? तो इसे यह है एंसबल्स मुंबई में। ओके फ्रेंड, कहाँ है? तो मुंबई में है। और यह किस आधार पर इसे यूनेस्को में शामिल किया गया? तो यह सांस्कृतिक धरोहर है। और किस वर्ष किया गया फ्रेंड? तो 2018 में किया गया। कब किया गया? तो 2018 में। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं फ्रेंड्स। हमारा नेक्स्ट है गुलाबी शहर जयपुर। तो फ्रेंड्स यह किस आधार पर शामिल किया गया है यूनेस्को में? तो किया गया है सांस्कृतिक धरोहर के आधार पर। और किस वर्ष? तो 2019 में। और यह किस राज्य में है? तो राजस्थान में है। ओके फ्रेंड्स, यह राजस्थान में है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you friends.